हलो दोस्तों, मेरा नाम राशिद है और ग्लोबल राशिद यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों आप सभी को मालूम ही है, केरला में अभी जो प्राकर्तिक आपदा आई है जो फिलड वहां पर आया हुए है, वो हम सभी को मालूम है मैं चाहता हूँ जितना हमसे पॉसिबल होगा, उतनी हम वहां पर उनकी हैल्प करें दौा भी कीजिएगा और डोनेट भी कीजिएगा जितना आप से पॉसिबल हो सकते हैं जितना आपके दिल को लगता है कि मुझे help करनी चाहिए उतना आप help कीजिएगा जितना मुझे से possible हुआ उतना मैंने send किया जितना आप से possible होगा उतना आप help कीजिएगा हम सबी मिलकर अगर हम सभी भारतवाशी और पहार से भी जितने जो लोग हैं help कर रहे हैं लेकिन अगर हम सभी ज़्यादा ना सही एक एक रुपए दस-दस रुपए की भी help करें ज़्यादा बड़ी बात नहीं करता लेकिन इंडिया में जो हमारी population है अगर 30 करोड अगर उसकी सिर्फ 1 एक परसेंट को कई लेकर चले एक परसेंट से भी कम हम माननकर चले एक करोड लोग भी help करते हैं और 10 दस-दस रुपए देते हैं तब भी 10 करोड रुपए केरला को जाएगा इन दस-दस रुपे का मालूम भी नहीं होगा कि हमने डोनेट किया है, लेकिन केरला के लिए कितनी हेल्प हो सकते हैं, वो हम नहीं सोच सकते हैं हम हमेशा कहते हैं कि हम देश के लिए कुछ करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक मौका है केरला के लिए भी और देश के लिए भी हमें यहाँ पर कोई जंग नहीं जीतनी लेकिन जितना हमसे हो सकते हैं हमें मदद करनी है जो भी अगर आपको लगते हैं आपके पास कोई संस्था है आप उनके दोवारा वहाँ पर फंड बेश सकते हैं पेटियम के दोवारा फंड बेश सकते हैं उस लिंग के उपर गी क्लिक करके आप केरला की मदद कर सकते हैं। और एक चीज़ मैं यहाँ पर आप सभी को कहना चाहूंगा, सभी दरम जितना भी पोसिबल हो सकते हैं, सभी दरम जो हेल्प करते हैं, लेकिन अगर हम देखें, सिख कम्यूनिटी जो है, बहुत ज़्यादा हल्प करती हैं हर जगापर, चाहे वो उतराखंड का केदरनाथ हो, या जब मुकश्मीर हो, या सीरिया हो, या केरला हो, सबसे ज़्यादा जो मैंने देखना है, सिख कम्यूनिटी जो है, बहुत ज़्यादा हल्प करती हैं, और ये हम सभी की जिम्मेदारी हैं, कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इसमें हिस्सा लें, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने देश के लिए कुछ करें, हम सभी को एक होने की जरूरत है, आज के वीडियो में इतना ही, जितना जात आपसे हो सकते हैं, उतना आप हेल्प किजिएगा और सहते हैं मैं आप इस वीडियो में कुछ नहीं कह सकता थेंक्यू